नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Srikant Kumar, आप देख रहे हैं A2Z PROCESS। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों, पूरे भारत देश में भारत सरकार द्वारा आधार कार्ड से सभी के लिए एक UDID card बनाया जा रहा है। अगर इस UDID card को आप बना लेते हैं तो फिर आप government से बहुत ही बड़ी बड़ी बेनिफिट उठा सकते हैं। तो इस कार्ड को कौन लोग बना सकते हैं और किस प्रकार से बना सकते हैं, और इस कार्ड को बनाने के लिए इधर उधर कहीं भी जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगा। घर बैठे अपना मोबाइल लैपटॉप के माध्यम से सिर्फ पाँच मिनट में UDID card को बना सकते हैं। तो कैसे बनाया जाता है और किस प्रकार से बेनिफिट मिलेगा और क्या इसका PROCESS है, क्या इसका प्रक्रिया है, सारा कुछ इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप करके दिखाने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटे को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों, घर बैठे ऑनलाइन मोबाइल लैपटॉप से UDID card बनाने के लिए सबसे पहले मोबाइल या लैपटॉप का किसी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है। ब्राउजर में टाइप करना है UDID, उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबसे ऊपर जो लिंक दिख रहा है इस लिंक पे क्लिक कर देना है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ऑफिशियल पोर्टल इस प्रकार से ओपन हो जाता है, जो इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। अब इसी पोर्टल के मदद से बहुत ही आसान तरीका से UDID card को बना सकते हैं। तो अगर आप बहुत ही आसान तरीका से घर बैठे UDID card बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है अप्लाई now के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। UDID card बनाने के लिए इस प्रकार के एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन हो जाता है। इस फॉर्म को सही तरीके से फिलअप करना है। इस फॉर्म को फिलअप करते समय मिस्टेक से भी गलती नहीं करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे अपना पर्सनल डिटेल्स को फिलअप करना है। तो पर्सनल डिटेल्स को फिलअप करने से पहले यहाँ पे सबसे पहले अपना लैंग्वेज को सिलेक्ट करने के लिए बोला जा रहा है। तो यहाँ पे सबसे पहले लैंग्वेज को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे अप्लीकेंट का फुल नेम को यहाँ पे टाइप करना है, जिसके नाम से UDID card बना रहे हैं उसका नाम को यहाँ पे फुल नेम को टाइप कर देना है। जो आधार कार्ड पे नाम होगा वही सेम नाम यहाँ पे आपको टाइप करना होगा इंग्लिश में, और इस बॉक्स में अपना हिंदी में नेम को टाइप करना होगा। नाम टाइप करने से पहले यहाँ पे जो दिया गया पेंसिल के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पे नाम को टाइप कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे अपना फादर्स नेम टाइप करना होगा, यहाँ पे अपना मदर्स नेम को टाइप करना है, यहाँ पे अपना एक मोबाइल नंबर को टाइप कर देना है। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करना है। उसके बाद यहाँ पे अपना एक ईमेल आईडी को दे देना है। उसके बाद यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट करना है। जो भी आपके आधार कार्ड पे डेट ऑफ बर्थ होगा सेम डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे अपना कैटेगरी को सिलेक्ट करना है, जो भी आपका कैटेगरी होगा यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे अपना ब्लड ग्रुप को सिलेक्ट करना है, अगर आपको मालूम है तो यहाँ पर सिलेक्ट करना है, अगर आपको मालूम नहीं है तो इस वाले ऑप्शन को छोड़ देना है। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करना है। अब यहाँ पे रिलेशन विथ पर्सन को सिलेक्ट करना है कि पर्सन के साथ आपका क्या रिलेशन है, सबसे पहले यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है।
उसके बाद यहाँ पे गार्जियन का नाम को टाइप करना है, यहाँ पे गार्जियन का मोबाइल नंबर को टाइप करना है। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करना है, यहाँ पे अपना एक फ़ोटो को अपलोड करना है। फ़ोटो का साइज कितना होना चाहिए, कितना केबी में होना चाहिए, सब कुछ यहाँ पे देखिए बताया गया है। सबसे पहले यहाँ पे देख लेना है। उसके बाद यहाँ पे अपना एक फ़ोटो को अपलोड कर देना है। फ़ोटो अपलोड करने के बाद यहाँ पे अपना सिग्नेचर को अपलोड करना होगा और अगर आप पढ़े लिखे हुए नहीं हैं तो यहाँ पे अपना थंब का यहाँ पे फोटो को अपलोड करना है, जिसका साइज यहाँ पे बताया गया है। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए ऑप्शनल डिटेल्स यहाँ पे पूछा गया है, अगर ये आपको देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, नहीं देना चाहते हैं तो इस वाले ऑप्शन को आप छोड़ सकते हैं। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करना है। अब यहाँ पे देखिए प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी कार्ड यहाँ पे सबसे पहले सेलेक्ट करना है कि proof of identity card proof में आपके पास कौन सा डॉक्यूमेंट है। सबसे पहले यहाँ पे डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए यहाँ पे हम सिलेक्ट कर लेते हैं आधार कार्ड। उसके बाद यहाँ पे आधार कार्ड को अपलोड करना है, दोनों साइड का अपलोड करना है, जिसका साइज यहाँ पे बताया गया है। उसके बाद यहाँ पे अपना आधार नंबर को टाइप करना है। उसके बाद I agree के बॉक्स पे टिक आउट करना है। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करना है। अब यहाँ पे सबसे पहले सिलेक्ट करना है कि एड्रेस प्रूफ में आपके पास कौन सा डॉक्यूमेंट है। तो जो भी एड्रेस प्रूफ में आपके पास डॉक्यूमेंट होगा उस डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए मेरे पास जो डॉक्यूमेंट है उस डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट कर लिए हैं। उसके बाद यहाँ पे डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है, जो आपने यहाँ पे अपलोड सिलेक्ट किए हैं उस इस डॉक्यूमेंट को यहाँ पे सबसे पहले अपलोड करना है, जिसका साइज यहाँ पे बताया गया है। और इस कार्ड पे जो भी एड्रेस दिया हुआ है उस एड्रेस को यहाँ पे दे देना है। उसके बाद यहाँ पे अपना स्टेट का नाम को सिलेक्ट करना है, जिस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं उस स्टेट का नाम को सिलेक्ट करना है, डिस्ट्रिक्ट के नेम को सिलेक्ट करना है, सिटी के नेम को सिलेक्ट करना है, विलेज ब्लॉक के नेम को सिलेक्ट करना है, पिन कोड नंबर यहाँ पे अपना एरिया का दे देना है। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करना है। अब यहाँ पे सबसे पहले डिसेबिलिटी टाइप को सिलेक्ट करना है। तो जैसे इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखिए बहुत सारे ऑप्शन दिया गया है, इसमें से सबसे पहले सिलेक्ट करना होगा जो आपके अंदर डिसेबिलिटी है, यानी आप जो विकलांग हैं उसको सबसे पहले सिलेक्ट करना है कि कम विकलांग है, ज़्यादा विकलांग है, इसके बारे में यहाँ पे सबसे पहले सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद अब यहाँ पे सिलेक्ट करना है कि डिसेबिलिटी आप कैसे हुए हैं, यानी विकलांग आप कैसे हुए हैं। सबसे पहले यहाँ पे सिलेक्ट करना है। अगर एक्सीडेंट हुआ है तो एक्सीडेंट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पे देखिए पूछा गया है कि जो आपका डिसेबिलिटी हुआ है, यानी जो विकलांग हुआ है वो बचपन से हुआ है या फिर इधर हाल फिलहाल में हुआ है। तो अगर बचपन से हुआ है तो आपको क्या करना है, यस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पे देखिए पूछा गया क्या आपके पास डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट है। अगर आपके पास डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट है तो यस यहाँ पे सिलेक्ट करना है और यहाँ पे डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट को अपलोड करना है, जिसका साइज यहाँ पे बताया गया है। अगर नहीं है तो यहाँ पे नो वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। तो अगर आप यह सिलेक्ट करते हैं तो डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट का जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर है यहाँ पे टाइप करना है। इसमें कब तैयार किया गया है डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट को, यहाँ पे इशू डेट को यहाँ पे सिलेक्ट करना है। यहाँ पर सिलेक्ट करना है किसके द्वारा अथोराइज किया गया है, तो जो भी यहाँ पे होगा यहाँ पर सिलेक्ट करना है। तो चलिए इस प्रकार से हम सिलेक्ट करते हैं।
कितना परसेंट डिसेबिलिटी है यहाँ पे सबसे पहले परसेंटेज में यहाँ पे टाइप कर देना है। अगर 50% है तो यहाँ पे 50% टाइप करना होगा। उसके बाद यहाँ पे हॉस्पिटल के नेम को सिलेक्ट करना है, इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में टाइप करना, बॉक्स पे टिक आउट करना है। उसके बाद सबमिट के ऑप्शन पे जैसे क्लिक करते हैं तो यहाँ से सबमिट सक्सेसफुली हो जाता है और आपको एक रेफरेंस आईडी नंबर मिल जाता है, उसको नोट करके स्क्रीनशॉट करके डाउनलोड करके रख लेना है। इसका स्टेटस चेक करने के लिए कहीं भी जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगा। यहाँ पे जो ऑप्शन दिया गया है ट्रैक योर एप्लीकेशन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए स्टेटस ट्रैक करने के लिए यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है। यूडीआईडी नंबर के माध्यम से देख सकते हैं, मोबाइल नंबर से देख सकते हैं, एनरोलमेंट नंबर से देख सकते हैं, आधार नंबर से देख सकते हैं, जिसके द्वारा आप देखना चाहते हैं। यहाँ पे सबसे पहले सेलेक्ट करना है, उसके बाद यहाँ पे नंबर टाइप करना है, सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है, जो भी स्टेटस होगा आपके सामने देखने के लिए मिल जाएगा। उसके बाद वेरीफाई किया जाएगा। अगर सारा कुछ जो भी डॉक्यूमेंट आपने दिए हैं सारा कुछ डॉक्यूमेंट अगर सही होता है तो फिर UDID card बना दिया जाता है और फिर आप यहीं से UDID card को डाउनलोड कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि UDID card कौन लोग बना सकते हैं। चलिए सबसे पहले इसके बारे में हम जान लेते हैं। दोस्तों, जो लोग विकलांग हैं, जो लोग डिसेबिलिटी है, वो अपना UDID card को बना सकते हैं। और UDID card बना लेते हैं तो इससे क्या-क्या बेनिफिट मिलने वाला है, चलिए सबसे पहले इसके बारे में भी हम जान लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए बताया गया है कि अगर आप UDID card बना लेते हैं तो इससे क्या-क्या बेनिफिट मिलने वाला है। तो यहाँ पे देखिए बताया गया है कि UDID card viklang vyakti के लिए एक महत्वपूर्ण पहचान पत्र है जो उनकी विकलांगता से संबंधित सभी जानकारी को संकलित करता है। यह कार्ड न केवल एक मानकीकृत और विशिष्ट पहचान प्रदान करता है, बल्कि विकलांग व्यक्तियों को सरकारी और गैर सरकारी सेवाओं और लाभों का लाभ उठाने में भी सहायता करता है। तो अगर आप डिसेबिलिटी आईडी कार्ड को बना लेते हैं तो फिर आप गवर्नमेंट से बड़ी-बड़ी आप बेनिफिट उठा सकते हैं। इस कार्ड को अगर आप बना लेते हैं तो इससे आप सत्यापित कर सकते हैं कि हम एक विकलांग हैं।